हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel law easy में। मैं Pankaj Wadhwani, advocate and law lecturer, आप सभी का स्वागत करता हूं आज के एक महत्वपूर्ण कानूनी विषय पर, और इस विषय का नाम है White collar crime. आप सभी लोगों ने टर्म सुना होगा White collar crime, जिसको हम सफ़ेद पोश अपराध भी कहते हैं और इसे श्वेत वस्त्रधारी अपराध भी कहा जाता है। अब ये सफ़ेद पोश अपराध होता है क्या है, ये White collar crime क्या होता है, आज इस video lecture में हम समझते हैं। जैसा कि हम सभी को पता है कि अपराध एक अनलॉफुल एक्ट होता है। जैसा कि पता है कि कोई व्यक्ति अपराध कर रहा है वो इलीगल एक्ट होता है, अनलॉफुल, जिसको गवर्नमेंट ने मना किया है करने का, वह कार्य अपराध कहलाते हैं। और ऐसे कार्य जो crime होते हैं, जो अनलॉफुल एक्ट होते हैं, वो किसी न किसी को इंजूरी करते हैं। इंजूरी का मतलब होता है क्षति पहुंचाते हैं, भले वो शारीरिक क्षति हो, भले वो आर्थिक क्षति हो, भले वो सामाजिक क्षति हो, मानसिक क्षति हो। तो अन-, अनेक प्रकार की क्षति अथवा हानि देने वाले कार्यों को अपराध कहा जाता है। और जो व्यक्ति अपराध करता है उसे पनिशमेंट यानी दंड का प्रावधान उसके लिए रखा गया है। लेकिन वर्तमान में आप देख रहे हैं कि अपराध करने के तरीके बदल गए हैं, अपराध करने वाले लोग बदल गए हैं। आज समाज के आदरणीय यानी रिस्पेक्टेबल, अ, लोग यानी जो आदरणीय और सम्माननीय लोग हैं, जिनके बारे में हम कल्पना नहीं कर सकते हैं कि यह व्यक्ति अपराध करेगा, वह व्यक्ति भी आज अपराध में संलग्न हो गया है। जैसे कई बार हम समाचार पत्रों में पढ़ते हैं कि डॉक्टर ने, अ, अंगों का, अ, अंगों की, मानव अंगों की तस्करी करी। तो अब डॉक्टर जो है, डॉक्टर यानी चिकित्सक के बारे में कोई व्यक्ति ये नहीं सोच सकता है कि वो ऐसा व्यक्ति अपराध करेगा। अथवा किसी अधिवक्ता या किसी न्यायाधीश के बारे में, अ, रिश्वत की यदि बात आती है तो हमें आश्चर्य होता है कि ऐसा व्यक्ति या अध्यापक या टीचर के द्वारा यदि कोई अपराध किया जाता है तो ये समाज में आदरणीय और रिस्पेक्टेबल लोग हैं और इनके बारे में अनएक्सपेक्टेड यानी इनसे हम अपेक्षा नहीं कर सकते हैं कि ये लोग अपराध करेंगे। और जब ऐसे व्यक्ति अपराध करने लग जाते हैं तो इसे White collar crime कहा जाता है। सो, आज का युग मॉडर्न एज है, आज आधुनिक युग है और इस आधुनिक युग में टेक्नोलॉजी का बहुत प्रोग्रेस हुआ है, तकनीकी, अ, बहुत चेंज देखने को मिल रहा है। तकनीकी रूप से कम्युनिकेशन में और ट्रांसपोर्टेशन में बहुत प्रोग्रेस हुई है और इस तकनीकी चेंज की वजह से, कम्युनिकेशन में चेंज की वजह से अपराध करने के तरीके भी बदल गए हैं। जो क्रिमिनल्स हैं, जो अपराधी हैं, वो आप ट्रेडिशनल अपराध नहीं कर रहे हैं। ट्रेडिशनल अपराध का मतलब जो हो-, चोरी, लूट, डकैती, हत्या, ये अपराध की जगह आजकल अलग प्रकार के अपराध हमको सुनाई में दे रहे हैं, cyber crime. अब आप खुद ही सोचिए, cyber crime वही व्यक्ति कर पाएगा जिसे टेक्नोलॉजी का ज्ञान हो, जिसे कंप्यूटर, इंटरनेट के बारे में जानकारी होती है, वही व्यक्ति हैकिंग कर पाएगा, वही व्यक्ति एटीएम फ्रॉड कर पाएगा। तो इस प्रकार आज के इस मॉडर्न युग में चेंज the pattern यानी crime करने के तरीके बदल चुके हैं और crime करने के वे यानी जो रा-, तरीके होते हैं, जो रास्ते होते हैं, वो चेंज हो चुके हैं। इसी को White collar crime कहते हैं। और ये White collar crime क्यों हो रहा है, ये समाज के आदरणीय लोग क्यों अपराध कर रहे हैं, क्या ये लोग भूखे मर रहे हैं, क्या इनके पास पैसा नहीं है? नहीं, वांट्स एंडलेस हो चुकी है। आज व्यक्ति की जो इच्छाएं हैं वो अनंत हैं, the wants are endless, और इस वजह से लेक ऑफ मॉरलिटी और लोगों में नैतिकता की बहुत तेज़ी से कमी होती जा रही है, जो कि अपराध को बढ़ने का बहुत बड़ा कारण है।
So the offences done by the unexpected class, अनपेक्षित वर्ग द्वारा किए जाने वाले अपराधों को White collar crime कहा जाता है। जैसे अपराध यदि डॉक्टर द्वारा किया जाता है, जुडिशरी यानी न्यायपालिका से संलग्न किसी व्यक्ति द्वारा अपराध किया जाता है, टीचर द्वारा, अध्यापक द्वारा यदि कोई अपराध किया जाता है, ऐसे बिजनेसमैन, कोई व्यापारी अपराध करता है, कोई सी ए सी एस अपराधी, पढ़ा लिखा कोई व्यक्ति, लिटरेट व्यक्ति, साक्षर व्यक्ति द्वारा यदि अपराध किया जाता है तो इसे White collar crime कहा जाता है। और ये होता है because of lust and materialistic life, यानी लोग आज भोग विलासिता का जीवन जीना चाहते हैं, उन्हें लग्जरियस लाइफ चाहिए और ये एक बहुत बड़ा कारण है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अर्न करना चाहते हैं। तो इसीलिए ये अपराध इकोनॉमिक अपराध होते हैं, यानी White collar crime जो होते हैं वो सीधे सीधे आर्थिक और सामाजिक अपराध होते हैं। It is done by the educated people, तो White collar crime वो अपराध होते हैं जो पढ़े लिखे साक्षर वर्ग द्वारा किए जाते हैं। हाई क्लास सोसाइटी जिसे हम समाज में एक रिस्पेक्टेबल पोजीशन देते हैं, उनके द्वारा ये अपराध किए जाते हैं। और जैसे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़, ये अपराध गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़, अब आप बताइए कि रिश्वत कौन मांगेगा या corruption कौन करेगा, बड़े बड़े घोटाले कौन करेगा जो गवर्नमेंट में संलग्न है। तो गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ द्वारा किए जाने वाला अपराध। ट्रेड, किसी व्यापार व्यवसाय, आप बताइए मिलावट, एडल्ट्रेशन, दूध के अंदर मिलावट, मिठाइयों में मिलावट, तेल में मिलावट, तो एडल्ट्रेशन कौन कर रहा है? व्यापारी कर रहा है। तो ट्रेड या profession, C A, C S, advocacy, ये सब प्रोफेशन है, व्यवसाय हैं। इन व्यवसायों में जो अपराध करते हैं उन्हें White collar crime कहा जाता है। उन्नीस सौ उनचालीस में पहली बार ये White collar crime नाम का जो शब्द था, उन्नीस सौ उनचालीस में एक फेमस क्रिमिनोलॉजिस्ट थे, अपराध शास्त्री थे, जिसका नाम है एडविन सदरलैंड। इनके द्वारा पहली बार White collar crime नामक जो टर्म है, यानी शब्दावली का प्रयोग किया गया था उन्नीस सौ उनचालीस में। और इन निम्नलिखित अपराधों को White collar crime का दर्जा दिया गया है। bribery, अब आप सोचिए bribery यानी रिश्वतखोरी, रिश्वत कौन मांगेगा? क्या कोई स्ट्रीट का जो बेगर है, क्या कोई भिखारी रिश्वत मांग सकता है क्या? या कोई एक अनएम्प्लॉय व्यक्ति है जो किसी काम में नहीं लगा हुआ है, क्या वो व्यक्ति रिश्वत मांग सकता है? एक साधारण गली का गुंडा क्या रिश्वत मांग सकता है क्या? रिश्वत मांग वही व्यक्ति मांग सकता है जो किसी गवर्नमेंट की पोस्ट पे बैठा है या किसी अन्य किसी बड़ी पोस्ट पे बैठा है, वो व्यक्ति रिश्वत माँगता है। corruption, भ्रष्टाचार कौन करेगा? जिसके हाथ में पूरी फाइलें हैं, गवर्नमेंट की योजनाओं की फाइलें हैं, वो व्यक्ति भ्रष्टाचार कर रहा है। इसके बाद है ब्लैक बैंकिंग फ्रॉड, बैंक के अंदर फ्रॉड में आपने देखा होगा बैंक मैनेजर, बैंक के बड़े-बड़े अधिकारी इसमें इंगेज होते हैं। इसके बाद है एडल्ट्रेशन, मिलावट, मैंने अभी आपको बताया व्यापारी आजकल मिलावट कर रहे हैं। खाद्य अपमिश्रण, आपको पता ही है कि खाने पीने के सामान में अपमिश्रण करना, तो ये भी एक ट्रेड से संबंधित अपराध है, अनएक्सपेक्टेड है। ब्लैक मार्केटिंग, काला बाजारी करना, फॉर्जरी, कूट रचना, आज आजकल आप देखते हैं रियल एस्टेट फ्रॉड हो रहा है। रियल एस्टेट फ्रॉड का मतलब है बड़ी-बड़ी कॉलोनियाँ ग्रीन बेल्ट पे काट दी जाती है, बिना एनओसी के कॉलोनी काट के उसके प्लॉट बेच दिए जाते हैं। तो ये जो है, ये फॉर्जरी जो होती है, अलग-अलग प्रकार के डॉक्यूमेंट्स बना बना लेना, सील बना लेना, गवर्नमेंट की सील बना के बड़ी बड़ी टाउन एंड कंट्री प्लानिंग की सील बना के एनओसी बना देना, ये फॉर्जरी जो है ये भी White collar crime में आता है। कूट रचना इसको हम बोलते हैं। होर्डिंग, जमाखोरी। जमाखोरी आप सभी को पता है, जो आवश्यक वस्तुएं हैं, कुछ ट्रेडर क्या करते हैं, आवश्यक वस्तुओं को अपने पास इकट्ठा कर लेते हैं और उसकी जब प्राइस हाइक होती है, जब प्राइस ज़्यादा बढ़ जाती है तो उसको बेचते हैं, इसको होर्डिंग कहा जाता है। होर्डिंग भी एक प्रकार का White collar crime कहलाता है। cyber crime, cyber crime आजकल हैकिंग हो रही है, आइडेंटिटी थेफ्ट हो रहा है, पहचान चोरी हो रही है, तो ये सब जो हो रहे हैं आइडेंटिटी थेफ्ट, cyber crime, ये वही व्यक्ति करेगा जिसे इंटरनेट और कंप्यूटर का नॉलेज है। तो इस प्रकार पढ़े लिखे समाज के आदरणीय, पढ़े लिखे रिस्पेक्टेबल लोगों द्वारा अपराध किए जाते हैं और ये अनएक्सपेक्टेड, यानी उन लोगों से हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, उनके द्वारा जो अपराध किए जाते हैं उन्हें White collar crime कहा जाता है। और इस White कलर Collar crime को दूर करने के लिए ज़रूरी है मॉरलिटी को बढ़ाया जाए, नैतिक शिक्षा का समावेश होना चाहिए। बड़ी आश्चर्य की बात है कि नैतिक शिक्षा जो है हमारे, जब हम प्राइमरी एजुकेशन में थे, जब हम किड्स थे, छोटे बच्चे थे, तब हमारे इसमें मोरल साइंस की एक किताब हम पढ़ते थे और इसमें एक स्टोरी रहती थी और स्टोरी में एक पेटेंट क्वेश्चन हुआ करता था कि इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है। बड़ी आश्चर्य की बात है, उस समय जब बच्चे होते हैं, बच्चों में यूं ही मॉरलिटी बहुत होती है, उस मॉरलिटी के समय बच्चों को पढ़ाया जा रहा है। लेकिन आज ज़रूरत ये है कि जितने भी प्रोफेशनल कोर्स हो रहे हैं उन प्रोफेशनल कोर्स में मॉरलिटी सिलेबस को इंसर्ट करना चाहिए, उसका थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल टेस्ट लेने चाहिए समय समय पर, तब जाके मॉरलिटी का भाव आगे बढ़ सकेगा। हम और आजकल व्यक्ति जो है रिलीजियस इनएक्टिव, धर्म के प्रति जो व्यक्ति उदासीन हो रहा है, यह भी एक बहुत बड़ा कारण है White collar crime का, क्योंकि व्यक्ति आज किसी में भी संतुष्ट नहीं है। और सोशल लेथर्जी, समाज भी आज बहुत उदासीन है। समाज आज ऐसे लोगों का पता है, समाज को पता है कि ये व्यक्ति करप्ट है, भ्रष्टाचारी है, फिर भी उसको, उसके साथ बड़ा ही सम्मानपूर्वक व्यवहार करते हैं। तो सामाजिक बहिष्कार यानी collective boycott is very much necessary, तब जाके White collar crime पर रोक लगे, रोक लग सकेगा। Thank you so much for watching this lecture. Kindly subscribe my channel Law Easy. Thank you so much.